हेलो दोस्तों, Avi Mak यूट्यूब चैनल में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे MOST IMP सवाल-जवाब पार्ट-14। इससे पहले तेरह पार्ट अपलोड हो चुके हैं, अगर देखना बाकी हो तो देख लीजिएगा। और आज का जो ये वीडियो है वो हम फोटो के साथ देखेंगे ताकि आप आसानी से याद रख सकें। जैसे कि BMW के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? सचिन तेंदुलकर, बाजू में दिया हुआ है। और भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर कौन सा है? अप्सरा। तो ऐसे फोटो के साथ आप देख सकेंगे ताकि आपको आसानी से याद रह सके और आने वाली एग्जाम में आप आसानी से लिख सके। तो आज का ये MOST IMP वीडियो है, देखते हैं आगे। सबसे पहले जो ताज़ा खबर है वो है भारत क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी और पूर्व बल्लेबाज सुरेश रैना ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। दोनों ही खिलाड़ियों ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट करके इस बात की घोषणा की है। इस 15 अगस्त को दोनों ने एक साथ जो संन्यास है वो ले लिया है। तो ये मोस्ट टाइम पे रहेगा। उसके बाद भारत में कुल राज्य कितने हैं? तो 28 राज्य है। पहले 29 राज्य थे, जिसमें से जम्मू कश्मीर को राज्य से हटाकर दो केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए, एक जम्मू कश्मीर और दूसरा लद्दाख, इसलिए 28 राज्य कुल बचे हैं। आगे, भारत में कुल 8 केंद्र शासित प्रदेश है। पहले टोटल 7 थे, उसके बाद दो नए बने, जम्मू और कश्मीर और लद्दाख, तो 9 हुए। उसके बाद दीव, दमन, दादरा, नगर हवेली को चारों को एक कर दिया गया, इसलिए एक कम हो गया। अभी कुल कितने हैं? 8 है। 28 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश 8। भारत में कुल 739 जिले हैं। कितने जिले हैं? 739, सात सौ उनचालीस। भारत में कुल 18 रेलवे जोन है। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है कि भारत में कुल कितने रेलवे जोन है। टोटल 18 रेलवे जोन है। भारत का क्षेत्रफल में सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो वो है कच्छ, जो गुजरात में स्थित है। और दूसरा पूछे तो वो है लेह, जो लद्दाख में है। लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश है, उसका जिला है लेह, वो दूसरे नंबर पे है। पहले नंबर पे है कच्छ, गुजरात। भारत का क्षेत्रफल में सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो सबसे छोटा है माहे, जो पुदुचेरी में है, केंद्र शासित प्रदेश है पुदुचेरी। उसमें आप ऊपर देख सकते हैं माहे जो जिला है वो सबसे छोटा है। सबसे बड़ा अंडा किस पक्षी का होता है? तो वो होता है शुतुरमुर्ग का।
भारत की प्रथम कलर फिल्म कौन सी थी? तो वो थी किसान कन्या। आप ऊपर फोटो में देख सकते हैं किसान कन्या भारत की प्रथम कलर फिल्म। भारत की प्रथम साउंड वाली यानी बोलती फिल्म कौन सी थी? तो आलम आरा थी। आप फोटो में देख सकते हैं आलम आरा का पोस्टर है, all talking singing and dancing ऐसा नीचे लिखा हुआ है, ये उसका पोस्टर है। एशिया का प्रवेश द्वार किस देश को कहा जाता है? तो वो देश है तुर्की। तुर्की को एशिया का प्रवेश द्वार कहा जाता है। एशिया का मरीज किस देश को कहते हैं? तो चीन को कहते हैं एशिया का मरीज। एशिया का अजगर कौन से देश को कहा जाता है? तो चीन देश को एशिया का अजगर कहा जाता है। ताजमहल की ऊंचाई कितनी है? 73 मीटर है। भारत की प्रथम मध्यम दूरी वाली मिसाइल कौन सी है? अग्नि है। भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी कौन सा था? आईएनएस चक्र, वो प्रथम परमाणु पनडुब्बी है। भारत का प्रथम विमानवाहक पोत कौन सा है? आईएनएस विक्रांत है, जो आप फोटो में देख सकते हैं। भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर कौन सा है? अप्सरा। भारत की प्रथम पनडुब्बी कौन सी थी? आईएनएस कावेरी। कौन सी थी? आईएनएस कावेरी। पाकिस्तानी सेना के इतिहास में पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल बनी निगाह गौहर। तो फोटो में आप देख सकते हैं निगाह गौहर, जो पाकिस्तान की पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल बनी है। पहले नंबर पर सरदार वल्लभ भाई पटेल क्रिकेट स्टेडियम है, जो अहमदाबाद गुजरात में स्थित है। इसमें 1.10 लाख दर्शक मैच देख सकते हैं। तो सबसे बड़ा स्टेडियम पूछा जाए तो सरदार वल्लभ भाई पटेल क्रिकेट स्टेडियम है। कहाँ पर स्थित है? अहमदाबाद में। और अगर दूसरे नंबर की बात करें तो दूसरे नंबर पर मेलबर्न क्रिकेट स्टेडियम है, इसमें 1.02 लाख दर्शक मैच देख सकते हैं। और अगर तीसरे की बात करें तो दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जयपुर में 350 करोड़ रुपए की लागत से 100 एकड़ में बनेगा, अभी बन रहा है, काम चालू है। 75,000 दर्शक मैच देख सकेंगे और इसका डिजाइन तय हो चुका है। तो पहला और तीसरा दोनों इंडिया में रहेगा और दूसरा जो है वो मेलबर्न में।
पुदीने के तेल का उत्पादन विश्व में सबसे ज्यादा भारत में होता है। कहाँ पे होता है? भारत में होता है। पूरे विश्व में हर साल बाईस हजार टन पुदीने के तेल का उत्पादन होता है, जिसमें अकेले भारत में 19 टन तेल का उत्पादन किया जाता है। तो टोटल विश्व में बाईस हजार टन होता है, उसमें से भारत में उन्नीस हजार टन तेल का जो है वो उत्पाद किया जाता है। रुपये का सिक्का भारत में पहली बार किसने ढाला था? शेरशाह सूरी ने, उसके शासनकाल में शेरशाह सूरी ने ढाला था रुपये का सिक्का। चांदी का सिक्का सर्वप्रथम किसने चलवाए थे? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने, जि, जिसको हम विक्रमादित्य के नाम से जानते हैं, उसने चांदी का सिक्का सर्वप्रथम चलवाए थे। सीसा का सिक्का किस वंश में चलाया गया था? तो सातवाहन वंश में सीसा का सिक्का जो है वो चलाया गया था। सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं किस काल में जारी किए गए थे? तो गुप्त काल में, जिसे भारत का सुवर्ण काल कहा जाता है, ऐसे गुप्त काल में सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं बनी थी। आना का सिक्का किसने चलवाए थे? शाहजहां ने। जो आना, एक आना, दो आना हम बोलते हैं ना, वो शाहजहां ने चलवाए थे। झारखंड टूरिज्म के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? महेंद्र सिंह धोनी। बीएमडब्ल्यू के ब्रांड एम्बेसडर सचिन तेंदुलकर है। एडिडास का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? मानुषी चिल्लर। गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई, जो भारतीय मूल के हैं, सुंदर पिचाई। फेसबुक के सीईओ कौन है? मार्क जुकरबर्ग। फोटो भी दिया हुआ है साथ में। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ कौन है? सत्य नडेला, आप फोटो में देख सकते हैं। एप्पल के सीईओ कौन है? टिम कुक है, जो फोटो में है टिम कुक। एसआईएम यानी सिम, जो हम फोन में सिम कार्ड लगाते हैं, उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो उसकी फुल फॉर्म होती है S for subscriber, I for identity, M for module. Subscriber identity module होता है सिम का फुल फॉर्म। मेघालय की उमनगोत नदी देश की सबसे साफ नदी है। कौन सी नदी? उमनगोत नदी देश की सबसे साफ नदी, आप फोटो में देख सकते हैं।
एक रुपये में सौ पैसे होंगे, यह बात एक अप्रैल 1957 को लागू की गई थी। तो एक रुपये के अंदर सौ पैसे होते हैं, कब तय हुआ? तो नाइन, एक अप्रैल 1957 में। लोकसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? 25 वर्ष। 25 वर्ष के बाद आप लोकसभा के सदस्य बन सकते हैं इलेक्शन लड़के। राज्यसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? 30 वर्ष है। विधायक बनने के लिए न्यूनतम आयु कितने वर्ष है? 25 वर्ष। 25 वर्ष के बाद आप विधायक बन सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कुछ आपके क्वेश्चन हो तो कमेंट भी कीजिएगा। और ऐसे वीडियो आगे देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब बात करते हैं मुख्यमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु है 35 वर्ष, 35 ईयर। प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष है। कितनी है? 25 वर्ष। राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु 35 वर्ष है। अगर राज्यपाल बनना है तो 35 वर्ष और प्रधानमंत्री बनना है तो 25 वर्ष। एमडीएच मसालों के मालिक श्री धर्मपाल गुलाटी जी 97 साल की उम्र में दुनिया के सबसे उम्रदराज सीईओ है। तो सबसे उम्र वाले सीईओ कौन से है? धर्मपाल गुलाटी। और किसके सीईओ है वो? एमडीएच मसालों के। आपने टीवी में इनकी एड भी देखी होगी। सौर ऊर्जा के चलने वाली भारत की पहली नाव आदित्य है। तो ये सौर ऊर्जा से चलती है, आप फोटो में देख सकते हैं। नाव का नाम है आदित्य और भारत की सबसे पहली है, खास याद रखिएगा आदित्य। कोणार्क सूर्य मंदिर तेरहवीं शताब्दी में गंग वंश के महान राजा नरसिंह देव ने, देव प्रथम ने बनाया था। तो कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है, जिसे पेंगोड़ा के नाम से भी जानते हैं, तो किसने बनवाया था? नरसिंह देव प्रथम ने। कौन से वंश के थे वो? गंग वंश के। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? कुमार गुप्त ने की थी। यह है नालंदा विश्वविद्यालय का फोटो ऊपर दिया हुआ, और किसने की थी? कुमार गुप्त ने। पीवी सिंधु सबसे कम उम्र में ओलंपिक मेडल जीतने वाली भारतीय महिला खिलाड़ी है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है कि सबसे कम उम्र वाली वाले कौन सी ऐसी भारतीय है जिन्होंने ओलंपिक मेडल जीता हो, तो पीवी सिंधु आएगा। पांच नदियों की भूमि किसे कहते हैं? पंजाब को।
डायमंड हार्बर किसे कहा जाता है? कोलकाता को। पर्वतों की रानी किसे कहते हैं? मसूरी को। स्वर्ण मंदिर का शहर किसे कहा जाता है? अमृतसर को। अमृतसर में ये स्वर्ण मंदिर है। आरोग्य सेतु ऐप के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अजय देवगन। आप फोटो में देख सकते हैं, अजय देवगन है। भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है? तो एनएच यानी नेशनल हाईवे 44 है। कौन सा है? 44। आप फोटो में देख सकते हैं। यह भारत के श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है। कहां से कहां तक है? तो श्रीनगर से लेके कन्याकुमारी तक। इसकी कुल लंबाई 3745 किलोमीटर है। जो एन एच चौवालीस है, इससे पहले नेशनल हाईवे 7 भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग था, परंतु अब एन एच सेवन राष्ट्रीय मार्गों के उस समूह का हिस्सा है जिन्हें संयुक्त रूप से एन एच फोर्टी फोर कहा जाता है। तो नेशनल हाईवे जो 7 था उसको भी इसके साथ जोड़ दिया गया है और अभी ये कहलाता है नेशनल हाईवे 44। नेशनल हाईवे 44 का अलग से निर्माण नहीं किया गया है, मतलब इसको अलग से बनाया नहीं गया है, बल्कि श्रीनगर से कन्याकुमारी जाने वाले हाईवे को मिलाकर इन्हें एक नाम नेशनल हाईवे 44 दिया गया है। तो इसको नाम दिया गया है पूरे हाईवे को जोड़ के। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्तान। फोटो में आप देख सकते हैं। उसके बाद पुलिकट झील आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहां पर स्थित है? आंध्र प्रदेश में। पूछा जाता है पुलिकट झील कौन से राज्य में है? तो आंध्र प्रदेश में। नक्की झील राजस्थान में स्थित है। नक्की झील कहां पर है? माउंट आबू, राजस्थान। भीमताल झील उत्तराखंड में स्थित है। हुसैन सागर झील तेलंगाना में स्थित है। लोकटक झील मणिपुर में स्थित है। कहां पर है? लोकटक झील मणिपुर में। चिल्का झील ओडिशा में स्थित है। भारत का सबसे पुराना हाईकोर्ट कहां पर है? कलकत्ता हाईकोर्ट है। कलकत्ता में है। क्या नाम है? कलकत्ता हाईकोर्ट, जो भारत का सबसे पुराना हाईकोर्ट है। तो दोस्तों हमने ये देखा वीडियो। अब आपकी टेस्ट, जो वीडियो हमने देखा है उसी में से आपको यहाँ पे 4 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं।
जिससे आपको भी पता चले आपको कितना याद रहा है। अगर आपको क्वेश्चन के आंसर नहीं आते तो एक बार फिर से वीडियो देख लीजिएगा। उससे पहले अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए। और अभी भी चैनल को सब्सक्राइब करना बाकी है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे भी आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहे। और इस वीडियो की अगर PDF पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरी टेलीग्राम चैनल की लिंक दी हुई है, प्लस व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक भी दी हुई है, तो आप जो भी यूज़ करते हैं उसमें आप ज्वाइन होके इसकी PDF वहां से पा सकते हैं। टेस्ट में प्रथम क्वेश्चन है, भारत की प्रथम कलर फिल्म कौन सी है? दूसरा है, विधायक बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तीसरा, आरोग्य सेतु ऐप के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? और चौथा, पांच नदियों की भूमि किस राज्य को कहा जाता है? चारों एकदम इजी क्वेश्चन है, इनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के देने हैं क्रम वाइज। एक प्रश्न में ये आंसर, दो में ये, तीन में ये और चार में ये। आशा रखता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.